हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम लोग आज सीखने वाले हैं what is Expiry. आप लोग न्यूज़ वगैरह में सुनते ही होंगे कि आज Expiry है, आ, कल Expiry है, इस मंथ का Expiry नेक्स्ट वीक है। आप लोग सुनते ही होंगे न्यूज़ वगैरह में what is Expiry, but किसी को शायद पता नहीं होगा कि Expiry क्या होता है। तो इस वीडियो को सुनने के बाद आप लोगों को पता चल जाएगा कि Expiry क्या होता है। अगर मैं कहूँ कि आपने Share Market से पहले भी, एंटर करने से पहले भी आपने ऑप्शन, अपने ऑप्शन का एग्ज़िट किया है, आपने ऑप्शन का Expiry किया है, तो शायद गलत नहीं होगा। तो इसका एक एग्जांपल लेते हैं। आपने अगर कोई स्कूटर या बाइक अगर कहीं आपने परचेस किया है, तो आप लोगों ने कहीं प्रीमियम भी उसका एक्सीडेंट बेनिफिट के लिए एक प्रीमियम भी पेड करते हैं, कभी प्रीमियम लिए। जैसे मैं सपोज़ पकड़ लेता हूँ, आपने बारह सौ रुपये का इंश्योरेंस करवाया फॉर वन ईयर, तो जो आपने बारह सौ रुपये दिया तो इसको हम लोग प्रीमियम बोलेंगे। Share Market में भी सेम चीज़ होता है। ये जो आप लोगों ने, आप जो, आप लोग जो प्रीमियम देते हैं, जो इंश्योरेंस, जो एसेट्स खरीदने के लिए, जो बाइक खरीदने के लिए आपने जो बारह सौ रुपये दिया एक साल के लिए, अगर एक साल के अंदर कुछ डैमेज होता है तो आप लोगों को उसका क्लेम मिलेगा कंपनी से। तो same goes for Share Market also. आप लोगों ने जो प्रीमियम, आप लोगों ने जो इंश्योरेंस दिया उसको हम लोग कोरिलेट करेंगे with premium in Share Market, और उसका हम लोग प्रीमियम हिसाब से कंसीडर करेंगे। आप सपोज आप बारह सौ रुपये दिए कोई शेयर का प्राइस, शेयर का ऑप्शन खरीदने में, किस, किसी शेयर का आप, आप प्रीमियम प्राइस पे पे करने में, तो उसका Expiry होता है every month of the last Thursday of the every month. मतलब कुछ किसी भी मंथ का लास्ट जो थर्सडे होता है उस मंथ का वो Expiry होता है, ठीक है। मतलब आपका उस मंथ के अंदर जो लास्ट थर्सडे है उस लास्ट थर्सडे में आपका वो ऑप्शन Expiry हो जाएगा, मतलब ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा। तो हम यहाँ पे जो Expiry ऑप्शन होता है वो टू टाइप्स का होता है। एक होता है अमेरिकन टाइप, एक होता है यूरोपियन टाइप। जो इंडिया में फॉलो होता है वो है अमेरिकन टाइप, इंडिया में यूरोपियन टाइप फॉलो नहीं होता है। तो क्या है अमेरिकन टाइप और क्या है यूरोपियन टाइप, तो इसको चलिए हम लोग जानते हैं। अमेरिकन टाइप है, आप लोग जो एक्सरसाइज डेट है, एक्सरसाइज डेट मतलब जो last Thursday of the month जो रहता है, जो last Thursday of the month रहता है और जो Expiry का, उसी दिन पे आप उसी दिन पे भी बेच सकते हैं या फिर उसके पहले भी बेच सकते हैं। मतलब आप चाहें तो इंट्रा डे भी कर सकते हैं ऑप्शंस Expiry ऑप्शंस का। तो बट यूरोपियन में ऐसा नहीं है। यूरोपियन में आपको जिस दिन एक्सरसाइज डेट है, मतलब last day, last Thursday of the month, उसी दिन आपको वो ऑप्शन का एक्सरसाइज करना पड़ेगा। तो इंडिया में यही अमेरिकन एक्सरसाइज फॉलो होता है, because, uh, बहुत लोग इंट्राडे भी करते हैं, तो इसके लिए इंडिया में अमेरिकन जो ऑप्शन Expiry है वही फॉलो होता है। तो I hope आज के वीडियो में आपको समझ आएगा होगा कि क्या है Expiry. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, आप, अ, Call या WhatsApp कर सकते हैं। Thank you.